हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। आज की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। अभी समय हुआ है छः बज के पैंतालीस मिनट सुबह के। बात करते हैं IDBI Bank के बारे में। इसका जो अभी असिस्टेंट मैनेजर का वैकेंसी आया हुआ है 2021 का pgdbf का, ठीक है। तो काफ़ी लोग इसकी सैलरी के बारे में पूछ रहे थे कि इसका सैलरी आखिर है क्या, कितना आपको सैलरी मिलेगा, ठीक है। कुछ लोग ये भी पूछ रहे थे कि डिडक्शन होने के बाद कितना मिलेगा, जैसे हम लोग लोन लेते हैं उसके बाद हमारे इन हैंड सैलरी कितनी होगी वगैरह वगैरह, ठीक है। और कुछ लोग बोल रहे थे कि दुनिया भर का मतलब कमेंट करते रहते हैं, जैसे कि मेरे सिक्स, मेरे फिफ्टी फाइव परसेंटेज है, मेरे फिफ्टी सिक्स परसेंटेज है, मैं एलिजिबल हूँ क्या। जब नोटिफिकेशन में दिया है कि सिक्सटी परसेंट एलिजिबल होंगे तो क्यों, मतलब ये कमेंट करने का मतलब क्या होता है कि मैं एलिजिबल हूँ क्या, ठीक है। तो इस तरीके का मत करो। और कुछ लोग तो मतलब ऐसे हैं कि वो लोग अपना बर्थडे डाल देते हैं और मुझसे पूछते हैं कि बताइए सर मैं एलिजिबल हूँ या नहीं। तो यार आप समझो मेरे पास कितना टाइम रहता है, मतलब यही सब करते रहूँ क्या मैं दिन भर, ठीक है। मतलब फिर भी मैं सबको रिप्लाई कर देता हूँ यार, बार बार नोटिफिकेशन में जाता हूँ, बार बार कैलकुलेट उनकी एज कैलकुलेट करता हूँ और देखता हूँ कि एलिजिबल है या नहीं। तो मतलब यार बड़े कब होंगे तुम लोग, अपने खुद से कब चेक करोगे, हमेशा दूसरों पे डिपेंड कैसे रहोगे तुम, कब तक रहोगे। तो ये सब चीज़ें सोचो यार। मेरे पास भी कम टाइम होता है, मैं भी आपके जैसे ही एस्पिरेंट हूँ और मतलब ये सब चीज़ें मुझे अच्छा नहीं लगता बोलना वैसे तो, लेकिन फिर भी मैं रिप्लाई कर देता हूँ सबको। मैं जाता हूँ फिर से नोटिफिकेशन देखता हूँ, चेक करता हूँ, रिप्लाई करता हूँ। तो ये सब चीज़ें सोचा करो यार थोड़ा सा, ठीक है ना। और काफ़ी लोग ये सैलरी के बारे में पूछ रहे थे। देखो यार पहले एग्ज़ाम तो क्रैक कर लो, पहले एग्ज़ाम तो क्रैक कर लो, बाद में सैलरी का सोचना। लेकिन कुछ लोगों के लिए सैलरी भी मोटिवेशन होता है, तो इसलिए मैं सैलरी का वीडियो लेके आया हूँ। काफ़ी मेहनत लगा इसको वीडियो को बनाने के लिए। मतलब मुझे ऐसा लगा कि कुछ जेन्युइन चीज़ मिलना चाहिए यार, ऐसा फालतू इधर उधर का वीडियो दुनिया भर का मैं बनाना नहीं चाहता था, क्योंकि मेरे पास उतना फालतू का टाइम होता ही नहीं कि मैं इधर उधर की दुनिया भर की वीडियो बनाऊँ, ये हुआ वो हुआ दुनिया भर का, ठीक है। तो बात करते हैं IDBI Bank के बारे में, असिस्टेंट मैनेजर की। इसकी सैलरी कितनी होगी 2021 के हिसाब से pgdbf अगर आप करते हो, ठीक है। चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो ये देखिए, as per new pattern, as per new 2021 notification आपकी सैलरी कुछ इस तरह की रहेगी। आपको बेसिक पे मिलेगा छत्तीस हज़ार रुपये, जैसे कि लिखा गया है नोटिफिकेशन में, आपको दिख रहा होगा। काफ़ी लोग इसी को बोल रहे हैं कि यही हमारी सैलरी है। भैया ऐसा नहीं होता, ये आपकी सैलरी नहीं है, ये बेसिक पे है, ठीक है। इसमें आपको डीए मिलेगा नौ हज़ार रुपये का, स्पेशल अलाउंसेस मिलेगा यहाँ पे आपको तेईस सौ रुपये का, ठीक है। और फिर से अलग से स्पेशल अलाउंसेस मिलेगा पाँच हज़ार रुपये का। सीसीए ऑफिसर ये आपका हज़ार रुपये मिलेगा, ये वन ऑफ द अलाउंसेस ही है, ठीक है। लर्निंग अलाउंसेस आपको मिलेगा चार सौ रुपये और पेपर बिल आपको मिलेगा वन फोर्टी रुपीज़ और पेट्रोल अलाउंसेस आपको मिलेगा चौदह हज़ार रुपये, ठीक है। चौदह हज़ार रुपये आपको मिलेगा पेट्रोल अलाउंसेस। तो आप सोच सकते हैं आपको महीने में कितना पेट्रोल यहाँ पे मिलने वाला है, ठीक है। आप कैलकुलेट कर सकते हैं। एच आर ए इसमें आपको मिलेगा सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये का। उसके बाद आपको N P S basic pay bank ये आपका छत्तीस सौ रुपये।
मिलेगा इसका। और एनपीएस ऑन डीए, डीए पे भी आपको एनपीएस मिलेगा नौ सौ रुपये का। तो टोटल ग्रॉस सैलरी आपकी हो जाती है उननब्बे हज़ार आठ सौ पैंसठ रुपये पर मंथ, जिससे कि ये आपका नौ हज़ार रुपये डिडक्ट हो जाएगा जो कि आपका एनपीएस का है, क्योंकि सेम अमाउंट आपका बैंक देता है और सेम अमाउंट आपके सैलरी से भी कटता है एनपीएस का, जो कि आपको बाद में मिलेगा, ये आपका ही पैसा है, ठीक है। तो अगर टोटल ग्रॉस सैलरी की हम लोग बात करें इन हैंड सैलरी की, इन हैंड सैलरी की तो आपका अस्सी हज़ार आठ सौ पचास रुपये आपका सैलरी होगा इन हैंड, ठीक है। और अगर यहाँ पे आप एच आर ए नहीं लेते हो तो अप्रॉक्स सिक्सटी थ्री थाउजेंड आपकी मंथली सैलरी होती है, जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में आपने बताया, ठीक है। अब बोल रहे हैं काफ़ी लोग कि जैसे हम लोन लेते हैं तो कितना हमारा मतलब पैसा कटेगा, क्या कटेगा, कितनी फिर सैलरी आएगी, ठीक है। मोटा से मोटा अगर मैं मानूँ, अगर आपके पाँच हज़ार भी कटते हैं तो भी आपकी अच्छी खासी सैलरी हो जाती है, फिफ्टी एट थाउजेंड आपको कुछ मिलेगा। और अगर ज़्यादा से ज़्यादा बुरा से बुरा मैं अगर सोचता हूँ कि दस हज़ार रुपये भी कटेंगे तो fifty three thousand rupees salary कम नहीं होती दोस्तों। बात का मत सोचो यार, पहले का सोचो, पहले एग्जाम तो क्लियर करो, ठीक है। तो इस तरीके का आपका सैलरी स्ट्रक्चर रहेगा। काफ़ी अच्छी सैलरी है, बहुत ही अच्छी सैलरी है, अच्छे से पढ़ो, आराम से निकल जाएगा पेपर। अब काफ़ी लोग ये भी बोल रहे थे कि भाई स्ट्रैटेजी बनाओ, एग्जाम को कैसे क्लियर करें, इसकी स्ट्रैटेजी के ऊपर वीडियो बनाओ। तो यार आप समझो, मैं खुद इसको क्रैक नहीं किया हूँ तो मैं कैसे आपके लिए स्ट्रैटेजी बनाऊँ। और वैसे भी अगर मैं स्ट्रैटेजी बनाऊँगा तो कोई फॉलो नहीं करेगा उसको। सिंपल सी बात है, इसमें आपको पढ़ना ही होगा, किसी की स्ट्रैटेजी फॉलो मत करो। अगर आप किसी की स्ट्रैटेजी फॉलो करते हो तो आप जो है अपने हिसाब से कर सकते हो। बात की जाए मेरी, तो मैं किसी की स्ट्रैटेजी फॉलो नहीं करता, क्योंकि मुझे पता है भैया वो स्ट्रैटेजी उसके लिए वर्क करेगी, मेरे लिए नहीं करेगी। मुझे पता है कि मेरा स्ट्रॉन्ग पॉइंट क्या है, मैं वीक कहाँ पे हूँ, मैं कैसे मेहनत करूँगा, मुझे कैसे याद होता है, कैसे मुझे प्रैक्टिस करता हूँ मैं, मतलब ये सारी चीज़ें हैं। तो इसको देख के मतलब खुद को ही प्रिपरेशन करना होता है यार, दूसरों का मतलब गाइडेंस लो, लेकिन डिपेंडेंट मत हो कि वो बताएगा तब हम पढ़ेंगे दुनिया भर का जो भी है, समझ रहे हो। क्योंकि अगर मैंने आपको स्ट्रैटेजी में बताया कि ऐसे ऐसे इसको याद करना है, ये ऐसा करना है, वो ऐसा करना है, अगर आपसे नहीं होगा तो फिर आप याद ही नहीं कर पाओगे, तो फिर कैसा होगा। तो इसलिए ये सब चीज़ों पे मत रहो। लेकिन फिर भी आपको दिक्कत है कि नहीं, फिर भी स्ट्रैटेजी वीडियो चाहिए तो फिर मैं बना दूंगा, लेकिन फिर भी यार टाइम नहीं होता है मेरे पास इतना सारा कि मैं वीडियो बनाऊँ, काफ़ी टाइम लगता है वीडियो बनाने के लिए, समझा करो। ओके, आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और कुछ कमेंट होगा तो कर देना फ्रेंड। तब तक के लिए अपना ध्यान रखना, गुड बाय।